Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब मैं बस यहाँ पे डिस्कस करने वाला कि कल का मार्केट कैसा रह सकता है, क्या सेकेंड AUGUST को मार्केट में फिर से ब्रेकआउट कंटिन्यू रह सकता है या मार्केट वहाँ से फॉल कर सकता है। हालाँकि मेंबर्स हम लोगों ने काफी देखा है कि निफ्टी फॉल करने का नाम नहीं ले रहा। पहला तो एक टाइम ऐसा था कि निफ्टी फॉल करने का बहाना ढूंढ रहे थे, ठीक है, दो बजे के बाद प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, ठीक है ना, आप सभी को पता है ना कि आ जाती है। लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। उसका बड़ा जो रीजन है वो यहाँ पे एफ आई के डेटा है जो तेईस सौ करोड़ की आज भी खरीदारी की है, ठीक है ना। तो मार्केट में रिकवरी प्रॉपर आना स्टार्ट हो चुकी है। और मेंबर्स देखो आज निफ्टी एक परसेंट, बैंक निफ्टी एक परसेंट, लेकिन जो मिड कैप्स थे पौने दो परसेंट ऊपर जाते हुए दिखाई दिए। और इवन उसी की वजह से हमारे जो क्लाइंट्स के पोर्टफोलियो थे जो हम लोग हैंडल कर रहे हैं, ठीक है, वो काफी तक प्रॉफिट में आते हुए दिखाई दिए। हालाँकि ये पोर्टफोलियो जो थे वो करीब यहाँ पे पाँच छह महीने पुराने हैं, क्योंकि आप सभी को पता है पाँच छह महीने में मार्केट में काफी कितना हो चुका है। रशिया यूक्रेन वार, ठीक है, उसकी वजह से बहुत सारे स्टॉक्स 98% स्टॉक्स डाउन गए हैं, ओके ना। लेकिन अभी मोस्टली प्रॉफिट में आते हुए दिखाई दिए है, ओके। अब एक क्वेश्चन आ जाता है कि सर अभी कल का मार्केट कैसा रह सकता है वो समझा दीजिए, और यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक कौन से हो सकते हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे, और आप लोगों की क्वेरीज जरूर डिस्कस करेंगे, इवन एप्टस जरूर लेंगे, ठीक है। हालाँकि मुझसे पूछे तो अभी एप्टस को आपको एंट्री नहीं करनी चाहिए, अवॉइड कर लेना चाहिए, ओके। चलिए पॉइंट पे आ जाते हैं। देखो एक बात समझना, निफ्टी के अंदर निफ्टी वन वे ट्रेंड था, ठीक है ना, निफ्टी ने वन वे ट्रेंड पकड़ा है, ये बहुत ही बड़ा ट्रेंड है, ठीक है, ये कंटिन्यूअसली वन वे जा रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। हमेशा निफ्टी अगर ऊपर जाता है ना तो उसको पॉज लेके लेके जाना पड़ता है, अगर वन शॉट में जाता है तो उसके पास कोई सपोर्ट नहीं है, ठीक है ना, उसके पास कोई सपोर्ट नहीं है, क्योंकि सपोर्ट जो होते हैं वो बहुत नीचे है। अब अगर निफ्टी का करंट सपोर्ट देखने जाए तो कितना है पता है, 17,150, 17,200, यानी कि 150 पॉइंट्स की गैप, ठीक है। फिर यहाँ पे सपोर्ट है, यानी कि 17,000 पे सपोर्ट है, फिर 16,800 पे सपोर्ट है, तो सपोर्ट में गैप बहुत है, ठीक है ना, सपोर्ट में गैप बहुत है। अगर एक भी सपोर्ट टूटा ना तो मतलब वो बोलते हैं ना कि सीढ़ियां चढ़ते हैं, एक सीढ़ियां मिस कर दी तो सीधा ऐसे ऐसे करके गिरते हैं, ठीक है ना, गिरते हैं ना। तो ये बहुत ही डरावने वाली यहाँ पे अप ट्रेंड है, वर्टिकल अप ट्रेंड है, जो जनरली पॉसिबल होती नहीं है, ठीक है। अप ट्रेंड अगर पॉसिबल है तो ऐसी पॉसिबल होती है, ओके। अभी, अभी सर हम लोग क्या कर सकते हैं, आ, हम लोगों ने शॉर्ट करना चाहिए क्या? देखो शॉर्ट अभी मत करो जब तक कि एक red candle properly closing basis पे ना आ जाए निफ्टी के अंदर, तब तक शॉर्ट मत करो, ठीक है, डिलीवरी बेसिस पर स्पेशली, ओके। सेकेंड थिंग ये हो जाता है कि आपको स्ट्रेटेजी अभी भी वही यूज करनी है। यहाँ पे निफ्टी गैप अप हो, स्टेबल हो, आपको ये ध्यान में रखना है इंट्राडे हाई जब भी क्रॉस करता है नाइन फोर्टी, नाइन फोर्टी के बाद वहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं, या तो सपोर्ट पे टच होता है तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है, अभी हम लोग क्या कर सकते हैं कल, सी यहाँ पे देखो निफ्टी अभी कहाँ पे बता रहे तो कि गैप डाउन बता रहा है। निफ्टी की क्लोजिंग कितनी है तो 17340 और उसी के आसपास निफ्टी का गैप डाउन है, यानी कि अभी के लिए आप ये समझो कि स्टेबल है, ठीक है ना, स्टेबल है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, अगर स्टेबल ओपन होता है तो बहुत बढ़िया पॉजिटिव है, और अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है तो भी पॉजिटिव है। अब मैं बस ये समझो कि अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है यहाँ पे सपोर्ट मिल सकता है, ठीक है ना, सपोर्ट मिल सकते हैं तो हम लोग खरीदारी कर सकते हैं। निफ्टी का सपोर्ट है 17,200 एंड 17,150, ठीक है। अब मान लो थोड़ा सा गैप डाउन ओपन हो जाता है 17,250, तो थोड़ा सा नीचे आके सपोर्ट ले सकते हैं। तो आपको क्या करना है, एक ट्रेड लेना है, जो रिस्की ट्रेडर है वो प्रॉपर रिस्क लेके ट्राई कर सकते हैं, बाकी जो सेफ ट्रेडर है, ठीक है, उसको लॉजिक फोकस करना होगा हमारा 940 वाला, ठीक है ना। बाकी जो रिस्की है उनको बताना चाहूंगा फोकस कीजिएगा। देखो मान लो कल निफ्टी गैप डाउन ओपन हो जाता है, एग्जांपल लेते हैं, अगर यहां पे 17,200 220 के आसपास आता है वहां पे एंट्री कर लीजिए। स्टॉप लॉस होना चाहिए 17,150, कितना 17,150, और आपका जो टारगेट होना चाहिए वापस 17,300 17,400 तक के टारगेट हो सकते हैं। बातें क्लियर हुई, ठीक है। सेकंड लॉजिक हो जाता है कि सर स्टेबल ओपन हो तो क्या करना है, स्टेबल में आपको वेट करना है 17,357 का ब्रेक करने का। अगर ये ब्रेक हो जाता है तो आपको 17,400 और 17,450 तक के आपको लेवल्स दिखाई दे सकते हैं, ठीक है, यानी कि 100 पॉइंट की रैली और दिखाई दे सकती है अगर ये लेवल टूटा स्टेबल ओपन होने के बाद। लेकिन मान लो कि गैप अप ओपन हो गया, ठीक है, तो मेरे भाई ऐसे ही ये जो आपको कैंडल्स दिखाई दे रहे हैं ना, देखो गैप अप में थोड़ा ऊपर जाके फॉल, बाद में ऊपर, वैसे ही गैप अप में थोड़ा फॉल और बाद में ऊपर, ठीक है ना। तो आपको यही ध्यान में रखना है, गैप अप में थोड़ा वेट कर लेना, फॉल होता है, ठीक है। तो मान लो कि यहाँ पे 17,400 पे ओपन होता है तो आज का जो क्लोजिंग है वहां पे आप एंट्री कर सकते हैं, जो रिस्क टेकर है, ठीक है। स्टॉप लॉस होना चाहिए यहाँ पे 17,300 का और टारगेट वापस 17,400 450 तक के हो सकते हैं अगर गैप अप ओपन होता है, फॉल करता है और जो आज की क्लोजिंग है वहां तक आता है तो आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस के साथ। देखो बिना स्टॉप लॉस के काम करोगे तो श्योर और शॉर्ट बोलूंगा कि आप फंसोगे, 110% फंसोगे, ठीक है ना, ये बात ध्यान में रखिएगा। अगली बात हो जाती है बैंक निफ्टी। देखो बैंक निफ्टी में बहुत ही बढ़िया मोमेंटम है, बैंक निफ्टी प्रीवियस डे का भी हाई क्रॉस कर चुका है और ये बहुत पॉजिटिव साइन है। अब बैंक निफ्टी में यहाँ पे बात करने जाए, ठीक है, तो बैंक निफ्टी ने काफी अच्छी क्लोजिंग दी है पॉजिटिव साइड पे, ठीक है। हम लोग बैंक निफ्टी में सेम स्ट्रेटेजी यूज कर सकते हैं। जी हाँ मेंबर, सेम स्ट्रेटेजी, नीचे के लेवल से सपोर्ट्स आ रहे हैं, ठीक है। आप ये समझो कि 37,400 पे सपोर्ट है। अगर पहले तो गैप अप ओपन हो जाता है तो 38,000 पे एक रेजिस्टेंस प्रॉपर है, ठीक है, तो, तो फॉल करेगा ही करेगा डेफिनेटली यस। तो हम लोग बैंक निफ्टी को अवॉइड करेंगे अगर 38,000 के आसपास या उससे ऊपर ओपन होता है। हालांकि डाउ जोन्स अभी के लिए नेगेटिव है तो शायद, अ, तो शायद कुछ गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है, ठीक है ना। तो आप ये ध्यान में रखो कि गैप अप में फॉल आ सकता है, बैंक निफ्टी में एक प्रॉपर रेजिस्टेंस है, शायद ब्रेक ना भी करे, ओके। और अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है खरीदारी फिर आप वापस आती हुई आपको दिखाई दे सकती है, ओके। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कंटिन्यूअसली दो बार सपोर्ट्स यहाँ पे बैंक निफ्टी ने लिए हैं, 37,200 से लेके 37,300 के सपोर्ट्स है। अगर ये रेंज में आता है बैंक निफ्टी में एक बार एंट्री की जा सकती है, स्टॉप लॉस रखिएगा 37,000 का और टारगेट वापस 37,600 800 रख सकते हैं। क्लियर? तो मेंबर्स ये है आपकी कल की स्ट्रेटेजी। और एक आखिरी चीज बताना चाहूंगा, स्टेबल ओपन होने के बाद अगर ये हाई ब्रेक करता है तो यस आप डेफिनेटली ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन हाफ क्वांटिटी में। ओके क्लियर? तो all in all members market का स्ट्रेंथ अभी तक पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। हम लोग ब्रेकडाउन का वेट कर रहे हैं, लेकिन शॉर्ट करने के लिए रेडी मत होएगा। ऐसा हो तो बाय डीप अभी कर सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस के साथ। अगर स्टॉप लॉस हिट हो जाता है एग्जिट कर लेना, वरना फंसोगे। वरना मुझसे पूछोगे कि सर मैं अभी होल्ड करूं कि नहीं करूं, उतना पूछने के टाइम पे भी आप यहाँ पे लॉस कर लोगे, ठीक है ना। तो एग्जिट ही। और अगर पूछे सर मेरे को इतना रिस्क नहीं लेना है, सेफ स्ट्रेटेजी है क्या, तो मैं बोलूंगा मेरे भाई 2-3 दिन वेट कर लो, ठीक है ना, 2-3 दिन वेट कर लो अगर सेफ में जाना है निफ्टी बैंक निफ्टी में। बातें क्लियर? ओके, चलिए इंट्राडे स्टॉक को डिस्कस कर रहे थे। सबसे पहला जो इंट्राडे स्टॉक है वो है TATA MOTORS. TATA MOTORS ने काफी अच्छी, अ, ब्रेकआउट किया है, एक रेंज था वो रेंज ब्रेक करता हुआ दिखाई दिया है, चांसेस से मोमेंटम कर सकता है। तो स्टॉक में ये फोकस करेंगे 480 क्रॉस करते ही, ठीक है, 480, 481 माफ कीजिएगा, 481 क्रॉस करते ही स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है, स्टॉक 485, 486 तक जा सकता है। तो इसको फोकस रखेगा, वॉच लिस्ट पे रखेगा। सेकंड यहाँ पे स्टॉक हो चुका है IEX। देखो IEX में आपको फोकस करना है कि स्टॉक ने वन वे फॉल होने के बाद अच्छा एक अप ट्रेंड बताया है, एक रेजिस्टेंस है 167 के आसपास। अगर ये 167.20 ब्रेक कर लेता है तो स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है, स्टॉक अच्छा खासा एक ब्रेकआउट करता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। तो इसको भी फोकस रखेगा, स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है। तीसरा स्टॉक हो चुका है यहाँ पे चंबल फर्टिलाइजर। देखो 337 को क्रॉस करते ही चंबल में मोमेंटम आ सकती है। स्टॉक रिजल्ट से पहले शायद मोमेंटम कर रहा है, ये ब्रेक एक, एक रेंज थी वो शायद ब्रेक करता हुआ दिखाई दिया, चांसेस है मोमेंटम कर सकता है। 345, 346 तक के टारगेट है, 1% का स्टॉप लॉस होना चाहिए। एमसीएक्स, देखो एमसीएक्स के रिजल्ट पॉजिटिव थे, लेकिन मैंने बोला था पहले कचरे को अवॉइड करना, शायद मेरी बात बहुत बड़े प्लेयर ने सुन ली होगी, कचरे को अवॉइड किया है, स्टॉक फॉल किया है। 1317, ठीक है, ब्रेक करता है, स्टॉक फॉल कर सकते हैं, 1300 तक के टारगेट कल आ सकते हैं चंबल फर्टिलाइजर के अंदर। तो इसको फोकस, माफ कीजिएगा, एमसीएक्स के अंदर, ठीक है। तो चार स्टॉक है, MCX, Chambal, IEX and TATA MOTORS, जो बड़ी मोमेंटम कर सकते हैं।
देखो, एक रिटेल निवेशक को एक आखिरी बात बताना चाहूँगा, I hope हमारे वीडियोस इंटरेस्टिंग लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं। आखिरी बात बताना चाहूँगा कि मार्केट में लफ्फू झन्ने बहुत मिलेंगे कि आपको बारह हज़ार चौदह हज़ार के लेवल बोलेंगे, और इवन मुझे भी यहाँ पे कोई समझाने की कोशिश करा था कि सर आप उनके वीडियो तो देखो अंदर जाके, ठीक है, वो क्या बोले। मेरे भाई मैंने तो पहले यही बोला था कि वो बैनर लगाएंगे बारह हज़ार चौदह हज़ार का और आपको खींचने की कोशिश करते हैं। और एक बंदा तो ऐसा भी है जो यहाँ पे अंदर से बोले कि भाई ये मार्केट क्रैश ही होगा, मतलब मतलब दिल के अंदर उनकी नेगेटिविटी भरी है, ठीक है ना। उनको मार्केट सिर्फ दिखता है लॉस करने के लिए, सेल करने के लिए, ठीक है, मार्केट क्रैश ही होगा, उनको तो यही दिखता है, ठीक है। मैं उनको ओपन चैलेंज करता हूँ, I am sure आप सभी को नाम पता होगा, ठीक है। मैं उनको ओपन चैलेंज करता हूँ मेरे भाई, जिनको डराया है कि बारह हज़ार चौदह हज़ार वो कब आएगा, उनको एक प्रॉपर बोलो कौन से मंथ में आएगा, मैं कौन सी डेट नहीं बोल रहा हूँ, कौन से मंथ में आएगा वो बताओ, ठीक है ना। जो हमारे प्रिय रिटेल निवेशक है, ठीक है, हमको जो फॉलो करते हैं, मैं उनको फॉलो करने उनकी बात नहीं करूँ जो वो पर्टिकुलर मेंबर को फॉलो करते हैं, लेकिन मैं उनकी बात करूँ जो हमको फॉलो करते हैं। तो भाई हमारे फैमिली मेंबर्स को डरे मत, ठीक है। अगर आपको मार्केट नहीं आता है, मार्केट से निकल जाए, मार्केट क्रैश होगा, जीरो हो जाएगा, आप निकल जाओ मार्केट से, ठीक है। लेकिन हमारे फैमिली मेंबर्स को ना डराओ, ओके। तो मैं बस यहाँ पे मैं वीडियो क्लोज करता हूँ, होप आपको वीडियो समझ में होगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।